हेलो दोस्तों, मैं हूं Tushar Sahu and welcome to my channel. दोस्तों आज आपके लिए एकदम लेटेस्ट वीडियो लेकर आया हूं। हमारे पास में 2021 model new Mahindra Bolero Neo N4 variant गाड़ी है, जो कि एक बेस वेरिएंट गाड़ी है और इस गाड़ी में सारी लेटेस्ट एसेसरीज इंस्टॉल होने वाली है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इस गाड़ी का एक छोटा सा रिव्यू आप देखिए। हेडलाइट आपको एकदम बढ़िया सिंपल मिलता है। ग्रिल यहाँ पर ओल्ड बोलेरो के जैसा आपको कंपनी ने प्रोवाइड किया है। इस वेरिएंट के अंदर जो ग्रिल है वो उसमें आपको क्रोम फिनिशिंग देखने को नहीं मिलती है। एन टेन जो टॉप वेरिएंट है यहाँ पर आपको क्रोम लाइनिंग देखने को मिलती है, तो इसमें नॉर्मल मिलता है। फ्रंट साइड से जो इसका बम्पर है काफ़ी बढ़िया है, अट्रैक्टिव है। यहाँ पर आप देखिए एन फोर वेरिएंट के अंदर कंपनी ने आपको फॉग लैम्प्स नहीं दिए हैं, तो आपको फॉग लैम्प्स अलग से इसके अंदर डलवाना होगा। एन फोर वेरिएंट एक बेस वेरिएंट है जिसके अंदर बहुत सारी एसेसरीज कंपनी प्रोवाइड नहीं करती है। यहाँ आप देखेंगे इस गाड़ी के अंदर स्टील व्हील आपको दिया है। एन टेन वेरिएंट के अंदर आपको अलॉय व्हील्स कंपनी प्रोवाइड करती है। एन फोर जो वेरिएंट है इसके अंदर आपको पावर विंडो चारों मिल जाते, एयर बैग्स तो मिलते हैं, लेकिन इंफोटेनमेंट सिस्टम की हम लोग बात करें तो वो आपको नहीं मिलता है। यहाँ आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको स्टील व्हील मिलता है। साइड वाला जो ग्लास है साइड मिरर वो भी ब्लैक कलर के शेड में मिलता है। और यहाँ रियर साइड में आप देखेंगे तो गाड़ी सेम टू सेम आपको मिलती है, लेकिन एन फोर वेरिएंट के अंदर आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम नहीं दिया जाता है। रियर साइड का वाइपर जो है वो भी कंपनी प्रोवाइड नहीं करती है। तो कोई बात नहीं, आप भी एन फोर वेरिएंट लेके उसको मार्केट से ऐसे डलवा के टॉप वेरिएंट में कन्वर्ट कर सकते हैं। बोलेरो नियो की बैजिंग आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। एक्स शेप का जो स्टेपनी कवर है वो आपको यहाँ पर बैक साइड के डोर के ऊपर देखने को मिलेगा। और यहाँ देखिए एन फोर की बैजिंग। तो चलिए अभी इस गाड़ी के अंदर कुछ एसेसरीज़ हम लोग इंस्टॉल करने वाले हैं जिसके बारे में आपको मैं अभी बताने वाला हूँ, तो वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इस गाड़ी के अंदर अभी हम लोग डालेंगे टॉवेल सीट कवर्स, जो कि गर्मी काफ़ी है ज़्यादा, तो टॉवेल सीट कवर्स जो पसीना वगैरह उसे अब्जॉर्ब कर लेते हैं और काफ़ी बढ़िया लुक में भी दिखते हैं। तो चलिए अभी वन बाय वन आपको बताऊंगा। यहाँ पर गाड़ी के इंटीरियर की बात करें तो यहाँ पर देखिए बेज एंड ब्लैक कलर के कॉम्बिनेशन में आपको गेट का इंटीरियर दिया है, बॉटल होल्डर का सपोर्ट। यहाँ पर कंपनी ने आपको स्पीकर नहीं दिए तो आप इसके अंदर स्पीकर्स डाल सकते हैं। मैटिंग देखिए जलेबी पैटर्न वाली वाइट एंड सिल्वर कॉम्बिनेशन वाली यहाँ पर डाली गई है कार के, ताकि फ्लोर की प्रोटेक्शन आपको मिल जाए। डैशबोर्ड आप देखेंगे तो ब्लैक एंड बेज कॉम्बिनेशन तीनों वेरिएंट में एक जैसा ही आपको दिया जाता है। बस यहाँ पर आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम नहीं दिया है, तो भाई यहाँ पर आप नाइन इंच का एंड्रॉयड सिस्टम डलवा सकते हैं मार्केट से। Manual AC control button, 12 watt का चार्जिंग का सपोर्ट और यहाँ पर चारों पावर विंडो के स्विच यहाँ पर दिए हुए। यहाँ पर आपको गाड़ी में हैंडरेस्ट नहीं मिलता है तो हैंडरेस्ट आप मार्केट से ले सकते हैं। वुडन वाला हैंडरेस्ट हमारे पास आ गया है। ऊपर में देखेंगे तो टिकट होल्डर और एलईडी लाइट का आपको सपोर्ट दिया जाता है। क्योंकि ये बेस वेरिएंट गाड़ी है तो इसके अंदर आपको steering control buttons company provide नहीं करती है। चलिए अभी सब में पहले हम लोग बात करेंगे तो इस गाड़ी के अंदर जो सीटें हैं उसको हम लोग टॉवल कवर्स लगा रहे हैं ताकि कवर जो है आपके प्रॉपर रहे। बैक साइड में देखेंगे तो यहाँ पर भी मैटिंग यहाँ पर इंस्टॉल की गई है ताकि कार की जो लेमिनेशन है, कार का जो ओरिजिनल मैट है वो ख़राब ना हो। आप चाहे तो इसमें लेमिनेशन डलवा सकते हैं। लेमिनेशन कैसा होता है उसका वीडियो ऑलरेडी मैंने डाल दिया है तो आप जाके चेक कर सकते हैं प्लेलिस्ट में। यहाँ हम बात करेंगे तो ये देखिए यहाँ पर कॉटन फैब्रिक वाला ये सीट कवर्स इंस्टॉल किए जा रहे हैं जो कि वाइट कलर के काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी के आपको देखने को मिलेंगे। फ्रंट साइड में भी जो नीचे में आ, कारपेट है उसके ऊपर यहाँ देखिए प्रॉपर ये मैटिंग का इंस्टॉलेशन किया गया है। अभी एन फोर वेरिएंट गाड़ी सेंट्रल लॉकिंग इसमें नहीं मिलता है तो यहाँ पर देखिए कंपनी वाला महिंद्रा का सेंट्रल लॉकिंग इसमें अलग से डाला गया है। आप चाहे तो मार्केट से फ्लिप की वाला डलवा सकते हैं। यहाँ आप देखिए ये जो की है फ्लिप की वाली मिलती है लेकिन इसमें रिमोट नहीं होता है, तो रिमोट के लिए आपको मार्केट से या फिर शोरूम से सेंट्रल लॉकिंग डलवाना होगा। यहाँ हम बात करेंगे स्टीयरिंग व्हील की, तो स्टीयरिंग व्हील पे आपको कंट्रोल्स बटन्स नहीं दिए गए हैं। डैशबोर्ड आपको बढ़िया मिलता है सेम एज it is जो बाकी वेरिएंट्स है उसी के जैसे। यहाँ आप देखेंगे तो ये जो टॉवल कवर से लुक आप देखिए कितना प्यारा है, वाइट कलर का है, कॉटन फैब्रिक है, वॉशेबल है और इसका इंस्टॉलेशन यहाँ पर किया जा रहा है। लुक की बात करें तो एक वीआईपी लुक आपको इस सीट कवर्स में देखने को मिल जाएगा। इसमें डिफरेंट डिफरेंट कलर्स अवेलेबल होते हैं, आपको जो भी पसंद हो आप इसे इंस्टॉल करवा सकते हैं। अभी इसमें वाइट कलर की टॉवल सीट कवर्स का इंस्टॉलेशन किया जा रहा है, प्रॉपर है और सभी सीटों का प्रॉपर साइज़ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। बीच वाली सीट में हैंड रेस्ट कंपनी ने प्रोवाइड नहीं करती है, लेकिन अच्छी बात यह है कि बीच वाली सीट में आपको हेड रेस्ट मिल जाता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके अलावा जो ग्लास है हमारे उसमें सन प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर ग्रीन कलर की लैम फिल्म लगाई जा रही है जो कि बढ़िया है। ग्रीन कलर की गाड़ी है, ग्रीन कलर की फिल्म इसमें लगाने से जो सन रेज है डायरेक्ट जो आती है हमारे गाड़ी के अंदर उससे आपको प्रोटेक्शन मिल जाएगी। गाड़ी का लुक काफ़ी बढ़िया है। यहाँ आप देखिए रियर साइड की जो सीट है उसमें भी इंस्टॉलेशन चल रहा है सीट कवर्स का, जो कि आप देख सकते हैं। इसके अंदर आप चाहे तो लेदर सीट कवर्स भी डाल सकते हैं। अभी आप देखेंगे तो इसमें टॉवल सीट कवर का इंस्टॉलेशन किया जा रहा है। बात करेंगे इस गाड़ी का फुल नाइन इंच का टच एंड्रॉयड स्टोर सिस्टम आपको मिल जाता है। स्पीकर्स भी आपको मिल जाते हैं जो कि आप डोर्स पे इंस्टॉल करवा सकते हैं। एक वीडियो मैं जल्दी डालूंगा जिसमें इंफोटेनमेंट सिस्टम के बारे में आपको बताऊंगा कि किस तरीके से इसका इंस्टॉलेशन किया जाएगा। अभी हम लोग बात करेंगे तो यहाँ देखिए स्टीयरिंग व्हील जो स्ट्रेचेबल वाला कवर होता है वो यहाँ पर इंस्टॉल किया जा रहा है। सिलाई करके इसे लगाया जाता है। तो लुक आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया है। ब्लैक कलर का स्ट्रेचेबल वाला ये है स्टीयरिंग व्हील कवर जिसका इंस्टॉलेशन यहाँ पर किया जा रहा है। तो आपने भी अगर बेस वेरिएंट गाड़ी ली है तो बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, आप भी उसके अंदर सारी एसेसरीज डलवा सकते हैं। अभी देखिए सभी विंडोज़ पे फिल्म का इंस्टॉलेशन चल रहा है, सनरे से प्रोटेक्शन मिल जाती है। ट्वेंटी एट्टी परसेंट विजिबिलिटी वाली ये है तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बढ़िया आप इसमें इंस्टॉलेशन करवा सकते हैं। यहाँ आप देखिए इस साइड में इंस्टॉलेशन हो गया है और जो हमारे हेडरेस्ट है उसमें भी कवर का इंस्टॉलेशन किया जा रहा है ताकि फुल आपको बढ़िया सा सीट कवर्स देखने को मिले। तो ये चीज़ भाई आप भी अपनी बोलेरो गाड़ी के अंदर इंस्टॉल करवा सकते हैं। चलिए अभी हम लोग बात करेंगे तो बैक साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पर इंस्टॉलेशन अभी चल रहा है। फोल्डेबल सीट है बैक साइड की, जो कि आप फोल्ड कर सकते हैं, आप स्पेस का इस्तेमाल कर सकते हैं कोई भी लगेज वगैरह यदि आपको रखना है तो। इन कवर्स का इंस्टॉलेशन आप खुद भी कर सकते हैं। आपके पास में कोई भी गाड़ी है तो हम आपको ये कवर्स प्रोवाइड करा देंगे, होम डिलीवरी करा देंगे और आप हमसे कांटेक्ट भी कर सकते हैं। इस आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर आप देखिए तो रियर साइड का इंस्टॉलेशन हो गया है। अब बस इंस्टॉलेशन जो रह गया है वो भाई हेडरेस्ट का है। तो इसके लिए प्रॉपर हेडरेस्ट भी आपको मिल जाते हैं। तो हेडरेस्ट के कवर आप देखिए फ्रंट साइड के तो दोनों लगा दी है, बीच वाली सीटों के भी अभी लगाना बाकी है। तो वो भी मैं आपको बताऊंगा कि लगने के बाद में इन कवर्स का लुक कैसा आपको देखने को मिलेगा। तो भाई इस गाड़ी के लिए अभी एसेसरीज आ गई है। रूफ रेल की बात करें, स्पॉइलर की बात करें, रेन वाइज़र की बात करें, तो ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी मार्केट से, तो बिल्कुल आप लगा सकते हैं। और अभी एक वीडियो मैंने डाला है जिसमें शोरूम की दी गई एसेसरीज आपको किस तरीके की लगती है, तो वो भी आप चेक कर सकते हैं। यहाँ आप देखेंगे तो यहाँ पर डोर गार्ड्स बाहर से लगाए गए हैं ब्लैक कलर के, ब्लैक एंड क्रोम फिनिशिंग के साथ वाले, और काफ़ी बढ़िया ये लगते भी है। आप चाहे तो इस गाड़ी का full chrome kit combo pack डलवा सकते हैं जिसमें सारे क्रोम एलिमेंट्स आपको मिल जाते हैं। और यहाँ आप देखेंगे तो हमारा जो गाड़ी के टॉवल कवर्स है उसका इंस्टॉलेशन यहाँ पर हो चुका है कंप्लीट। लुक वाइज बहुत बेहतरीन है, कॉटन फैब्रिक है, कभी भी गंदे हो तो उसे निकाल कर वॉश करके आप इसे री इंस्टॉल कर सकते हैं। क्वालिटी प्रोडक्ट है भाई, बहुत शानदार लगते हैं इंस्टॉलेशन होने के बाद में। आप चाहे तो इसमें वीआईपी कर्टन्स और डाल सकते हैं जिससे इस गाड़ी का लुक और भी बेहतरीन हो जाता है। तो अभी ये सीट कवर्स का इंस्टॉलेशन यहाँ पर हो गया है। बैक साइड की जो सीट है वो मैं आपको बता दूँ, बैक साइड का हेडरेस्ट जो है वो भी अब यहाँ पर इंस्टॉल करने वाले हैं, तो जिससे जो बैक साइड का लुक है वो भी बढ़िया आपको देखने को मिल जाएगा। तो Mahindra Bolero Neo जो वेरिएंट है B four variant, B eight और सॉरी एन फोर, एन एट और एन टेन जो वेरिएंट है, तीनों वेरिएंट के लिए एसेसरीज आपको मिल जाती है मार्केट से। और अभी जल्द ही आपको इस गाड़ी का ए बी एस गार्ड भी देखने को मिलेगा, उसका वीडियो भी मैं डालने वाला हूँ जल्द ही, तो आप वो चीज़ भी लगा सकते हैं, जैसे कि बी सिक्स वेरिएंट के अंदर आपको ए बी एस गार्ड मिलता है। अभी यहाँ पर इंफोटेनमेंट सिस्टम भी लगाया जाएगा, इसका एक वीडियो मैं अलग से डालूंगा जिसमें आपको बताऊंगा कि किस तरीके से इसका इंस्टॉलेशन होगा इंफोटेनमेंट सिस्टम का, टच स्क्रीन एंड्रॉयड सिस्टम का और चारों ही डोर्स के स्पीकर्स का। तो यहाँ पर भाई आप बैक वाली सीट में देख सकते हैं हेडरेस्ट का इंस्टॉलेशन भी हो गया है, प्रॉपर फिटमेंट है और लुक बहुत बेहतरीन इसका यहाँ पर अब आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये कुछ एसेसरीज़ है जो कि आपको नियो एन फोर वेरिएंट के लिए मार्केट से मिल जाती हैं, तो आप भी इन एसेसरीज़ को डलवा के अपनी गाड़ी को मॉडिफाई करवा सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा भाई मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएगा और भाई चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलता है ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।